हेलो एवरीवन, टीचिंग बायोलॉजी में हम सभी का स्वागत करते हैं और आशा करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे। आज का टॉपिक है इंटीग्यूमेंट एंड इट्स derivatives. किसके अंदर? वर्टिब्रेट्स के अंदर। तो वर्टिब्रेट्स के अंदर हमें पढ़ना है इंटीग्यूमेंट एंड इट्स derivatives. बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और I hope आपको लेक्चर पसंद आएगा। देखिए हमें इस लेक्चर में पढ़ना क्या कुछ है, पहले हम ये देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे इसकी डेफिनेशन, ठीक है। क्या देखेंगे इसकी हम डेफिनेशन देखेंगे कि इंटीग्यूमेंट होता क्या है। इंटीग्यूमेंट होता है outer most covering of animal body. क्या होता है? आउटर मोस्ट कवरिंग जो होती है एनिमल बॉडी की, जैसे आपका स्किन है या उसके कुछ derivatives होंगे, ये सब आते हैं इंटीग्यूमेंट के अंदर। स्किन की बात करें, स्किन जो है स्किन के अंदर आता है जैसे कंजक्टिवा ऑफ आई बॉल है, या फिर एक्सटर्नल सरफेस है, एयर ड्रम्स की बात करें, या फिर हम जो म्यूकस एपिथेलियल लाइनिंग होती है, चाहे वो माउथ हो, रेक्टम हो, नॉस्ट्रिल्स हो, आईलिड्स हो, या फिर यूरिनो जेनिटल डक्ट्स हो, सभी जो हैं ये सब किसके अंदर आते हैं? ये स्किन के अंदर आते हैं। स्किन से ये कवर होते हैं। जैसे आप यहाँ पे देखोगे ये कंजक्टिवा है, ये कंजक्टिवा जो है ये आता है स्किन की लेयर है इसमें, ठीक है। उसके बाद हम बात करें एयर ड्रम, यहाँ पे आप देखोगे एयर ड्रम भी ये स्किन का ही, इसके ऊपर भी स्किन कवरिंग होती है। उसके बाद म्यूकोसा है, म्यूकोसा की हम बात करें, चाहे वो नेसल का म्यूकोसा है, ओरल का है, या फिर ईसोफेजियल म्यूकोसा है, ब्रोंचियल म्यूकोसा है, सभी जो है ये आते हैं किसके अंदर आते हैं? ये आते हैं स्किन के अंदर आते हैं, ये इंटीग्यूमेंट के अंदर आते हैं। स्किन की हम बात करें, स्किन का एक और जो इंपॉर्टेंट चीज है स्किन के बारे में वो है कि ये लार्जेस्ट ऑर्गन जो है वो बॉडी का माना जाता है। लार्जेस्ट ऑर्गन बॉडी का कौन सा है? वो है स्किन। और सोलह परसेंट जो है टोटल वेट बॉडी का, इसमें सोलह परसेंट वेट जो है वो किसका होता है? वो वो होता है स्किन का। यहाँ पे यहाँ पे आप साफ तरह से देख सकते हैं, आ, ये ओसिकल्स हैं, बोन्स जो एयर के अंदर होती हैं, और साथ में ही साथ ही में आप यहाँ पे देखोगे जो आपका एयर ड्रम है, ठीक है ना। और जो एयर ड्रम है, बताया जा रहा है कि जो एयर ड्रम होता है इसके बाद अंदर जो है वो आपको बाहर जो है बाहर एयर कनाल होती है, उसके कनाल के अंदर जो मेम्ब्रेन होती है एयर ड्रम, ठीक है ना। तो ये भी किसकी बनी होती है? स्किन की बनी होती है। तो जैसे मैंने बताया आपको, ये आप देख सकते हैं म्यूकोसा जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, तो वहाँ पे कहाँ कहाँ होती है, ये सभी जो होती हैं ये स्किन की लेयर ही से बनती हैं, ठीक है ना, चाहे आप आपका कंजक्टिवा क्यों ना हो।
तो अब दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कि फंक्शन क्या है integumentary का, क्या फंक्शन क्या होता है। देखिए अगर हम skin की बात करें, ये परफॉर्म करता है सेवरल इंपॉर्टेंट फंक्शंस। सबसे पहला होता है प्रोटेक्शन। क्या होता है? प्रोटेक्शन। skin जो है वो सेपरेट करता है एनिमल बॉडी को, कहाँ से, जो उसका एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, और इस it has several protective devices. जैसे नंबर वन पे है, ये प्रोटेक्ट करता है बॉडी को फ्रॉम मैकेनिकल और केमिकल इंजरीज से, ये तो आप बेहतर जानते हैं, विच मे रिजल्ट फ्रॉम, चाहे वो प्रेशर से हो, फ्रिक्शन से हो, ब्लो से हो, या फिर हार्मफुल गैसेस से हो, या फिर फ्लूइड से हो, जो कुछ भी हो, चाहे वो सन से क्यों ना हो, अल्ट्रा वायलेट रेज से हो, टेम्परेचर हो, जो कुछ भी हो, एनवायरमेंटल पोल्यूशन हो, उससे क्या करता है, ये हमें प्रोटेक्ट करता है skin. ओके, उस उसके बाद आता है प्रोटेक्टिव derivatives. जैसे आपने देखे फिशेस के ऊपर स्केल्स होते हैं, बोनी प्लेट्स भी होती हैं, और कुछ फैट्स की अगर हम बात करें, या या आप देखते हैं बर्ड्स के ऊपर फीदर्स होते हैं, या आपके ऊपर या हमारे ऊपर या कोई भी एनिमल होगा मैमल्स के अंदर जो आते हैं वो हेयर्स होंगे। तो ये क्या करते हैं, ये रिड्यूस करते हैं फोर्स ऑफ इंजरी और प्रिवेंट करते हैं जो एक्सेसिव लॉस होगा बॉडी मॉइस्चर का, उसको भी प्रिवेंट करता है हमारे जो derivatives होते हैं जो skin से निकलते हैं। और do not allow entry of harmful bacteria भी अंदर नहीं जा सकता है, फंजाई भी अंदर नहीं जा सकता है, और भी जो फॉरेन बॉडी बॉडीज होती हैं वो भी अंदर नहीं जा सकती हैं, क्योंकि जो skin है या फिर उसके जो derivatives हैं वो बचाते हैं। फर फर हो या फिर प्लूमेज हो जिसे हम फीदर कहते हैं, या ब्रिस्टल्स हो या फिर आप जिसको स्पाइंस कहते हैं, क्लाज हो, नेल्स हो, हूफ्स हो, एंटलर्स क्यों ना हो, हॉर्न्स हो, ये क्या करते हैं, ये ऑफेंस और डिफेंस का काम करते हैं। क्या करते हैं? ऑफेंस एंड डिफेंस का काम करते हैं, याद रखना, ठीक है। उसके बाद प्रोटेक्टिव कलरेशन की बात करें या camouflage serve to escape detection by enemies, तो अपने आप का जो skin जो है उसका कलर ये चेंज कर देते हैं, जिसे हम कैमोफ्लेज कहते हैं। कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिस एनवायरनमेंट के अंदर हैं वो, या फिर जिस चीज़ के ऊपर चिपके हुए हैं उसी की तरह ये बन जाते हैं, अपने skin को जो है वो बना लेते हैं, कलर चेंज करते हैं। तो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट है ताकि वो एनिमीज से, जो दुश्मन होंगे उनसे बच सकें। skin के जो पिगमेंट्स होते हैं ये आल्सो प्रोटेक्ट करते हैं अगेंस्ट सोलर रेडिएशन, जैसे मैंने आपको बताया Uropygial glands in birds secrete oil for preening feathers. तो जो यूरोपीजियल ग्लैंड होता है ये आपको बर्ड्स के अंदर देखने को मिलेगा। वो क्या करता है, वो सिक्रेट करता है ऑयल को, क्योंकि जो वो आपने देखा होगा अपने फीदर्स को वो प्रीनिंग में रखता है ताकि उसकी फीदर्स जो है वो स्मार्ट रहें हमेशा। क्योंकि जब आप अपने ऑयल जो अपने जो अपने हेयर्स हैं, हेयर्स के ऊपर आप जितना भी तेल लगाएंगे इतना आपके जो बाल है उनमें चमक आएगी। तो यही यही बात होती है। जो बर्ड्स के आप देख रहे हैं कितने प्यारे प्यारे कलर होते हैं, जो फीदर्स होते हैं बड़े स्मार्ट होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि वहाँ पे प्रीनिंग होती है, वहाँ पे जो ग्लैंड्स होता है यूरोपीजियल ग्लैंड से जो बर्ड्स जो सिक्रेट करते हैं ऑयल को, तो यही वजह होती है, ठीक है ना। तो केमिकल बैरियर हो चाहे फिजिकल बैरियर हो या इम्यून बैरियर हो, ये सभी जो हैं कहाँ पे कहाँ से इसका जो कंसर्न रहता है वो रहता है आपके इंटेगुमेंट के, ठीक है ना। किससे? इंटेगुमेंट से रहता है। उसके बाद आता है लोकोमोशन। लोकोमोशन की अगर हम बात करें, जैसे डर्मल फिन रेज होते हैं फिन्स ऑफ फिशेस, और सेकंड वेब्स आप देखोगे फीट ऑफ फ्रॉग्स, ठीक है, ऐसे होते हैं ना, तो ये हो या फिर आप ये फ्रॉग्स के हों, एडेसिव पैड्स हों, जैसे यहाँ पे लिखा है silken webs in the feet of frogs, turtles, aquatic birds help in swimming in water, ताकि वो आराम से वाटर के अंदर वो स्विम कर पाए। क्योंकि पानी जो है, पानी जो यहाँ पे रुकेगा, ऐसे वेब जो फीट होंगे तो ज़रा पानी रुकेगा तो इसमें क्या होगा, जब वो हिलाते हैं, जब वो इसकी मूवमेंट करते हैं तो अच्छी तरह से ये स्विमिंग कर पाते हैं। उसके बाद है एडेसिव पैड्स हो या फिर क्लाज हो या on digit on digits assist in climbing. जो क्लास होते हैं ना, क्लास क्या करते हैं, जब आप जब जब ये एनिमल्स होते हैं कुछ या बर्ड्स होते हैं जो चढ़ते हैं या क्लाइंब करते हैं, तो वहाँ पे क्या करते हैं, जो क्लास है उनका इस्तेमाल करते हैं। फीदर्स जो विंग्स के ऊपर होते हैं, and short tails of birds and cutaneous patagia or wings of bats and flying lizards and squirrels help in flying. ये जो है इसको हम कहते हैं पैटेजियम, पैटेजियम पैटेगियम कहो या पैटेजियम कहो। ये जो आप देखोगे बैट्स के ऊपर, ये क्या करते हैं, ये हेल्प करते हैं फ्लाइंग के लिए। किसके लिए? फ्लाइंग के लिए ये हेल्प करते हैं। तो बर्ड्स जो, जो ये फ्रॉग है, फ्रॉग के आप देख सकते हैं किस तरह से इसके पैड्स होते हैं, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट होते हैं कि किस तरह से ये लोकोमोट कर सके। तो ये सभी बने होते हैं किसके, इंटीग्यूमेंट कहते हैं, स्किन के बने होते हैं ये सभी, ठीक है। उसके बाद आता है डर्मल एंडोस्केलेटन। स्किन का skin contributes bony dermal armour such as crocodiles की बात करें या टर्टल्स की बात करें। डर्मल एंडोस्केलेटन जो होता है in head shield the brain and sense organs, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये भी। सिक्रेशन की बात करें, जो स्किन ग्लैंड्स होते हैं ये सिक्रेट करते हैं सबस्टेंसेस हैविंग सेवरल यूजेस, जैसे म्यूकस ग्लैंड होता है एक्वेटिक फॉर्म्स फिश के अंदर, फ्रॉग्स के अंदर, ये कीप ये रखता है मॉइस्ट एंड स्लिपरी, ठीक है ना।
और पॉइजनस हो, बिटर और offensive secretions ward off potential enemies. तो पॉइजनस आप जानते हैं ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है ऑफेंसिव के लिए, ठीक है ना, किस तरह से ऑफेंसिव ऑफेंस कर सकते हैं और स्नेक जो है अपने आप को बचाते हैं इसी पॉइजन से, ये भी आखिर किसी स्किन के अंदर होते हैं। तो जो सिक्रेशन है ये भी स्किन ग्लैंड से ही सिक्रेट होते हैं। किसी भी आप सिक्रेशन की बात करें तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि आपको इंटेगुमेंट के अंदर आपको पढ़ना पड़ेगा। तो oil from sebaceous glands of mammals lubricate the skin and hairs. जो सेबेशियस ग्लैंड से ऑयल निकलता है मैमल से, वो क्या करता है, वो लुब्रिकेट रखता है स्किन और हेयर को। उसके बाद आता है मैमरी ग्लैंड्स जो है manufacture milk for nourishment of the young. आप, आप जानते ही हैं मैमरी ग्लैंड से क्या होता है, मिल्क निकलता है जो बच्चों को क्या करता है, नरिशमेंट देता है। सेंट ग्लैंड का जो आर्डर होता है वो अपोजिट सेक्स को अट्रैक्ट करता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। लैक्रिमल ग्लैंड्स जो टीयर्स होते हैं, जो आपके आंसू होते हैं, वो लैक्रिमल ग्लैंड से ही आते हैं। ये आपका कंजक्टिवा को सफा सफा रखते हैं, ठीक है, बिल्कुल सफाई रखते हैं। ग्लैंड्स ऑफ ऑडिटरी मेटस जो है ये सिक्रेट करता है ear wax the cerumen to grease ear drum. तो यहाँ पे आप देखेंगे ये होता है, यहाँ पे होता है लैक्रिमल सैक्स होते हैं, ठीक है ना। तो जहाँ से क्या होता है यहाँ पे टीयर्स जो हैं यहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं। उसके बाद जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं ये क्या है आपके सामने, ये एक डियर है जिसे हम हिरन कहते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे ग्लैंड्स आप देखोगे कि कितने ग्लैंड्स हैं। यहाँ पे हमने सात ग्लैंड्स मेंशन किए हैं इस फोटो के ऊपर। जैसे जो यहाँ पे पहला ग्लैंड है, ये जो आप ग्लैंड देख रहे हैं जिसको हमने नंबर वन दिया है, इसे कहते हैं प्री ऑर्बिटल ग्लैंड। क्या होता है? प्री ऑर्बिटल ग्लैंड, जो प्रोड्यूस करता है सेंट। क्या प्रोड्यूस करता है? सेंट प्रोड्यूस करता है। दूसरा यहाँ पे हमने यहाँ पे लिखा है कि यहाँ पे लाइन दी हुई है कि ये जो होता है इसे हम कहते हैं फोर हेड ग्लैंड, ठीक है। ये बिल्कुल बनीथ the hair follicles, और जिस तरह से आपका स्वेट ग्लैंड होता है इसी तरह से ये यहाँ पे फोर हेड ग्लैंड होता है। ये प्रोड्यूस करता है fatty oil that bucks can transfer to a rubber tree और licking limb और ए स्क्रैप। तो उसके बाद है यहाँ पे बिल्कुल सामने तीसरा, इसे हम कहते हैं नेसल ग्लैंड। क्या कहते हैं? Nasal glands. ये लोकेट होता है just inside the edge of each nostril. ये जो ग्लैंड होते हैं ये actually do not appear to function to in producing scent, but ये हेल्प करते हैं जो नेसल होता है उसको मॉइस्चराइज रखना, ओके, ताकि जो सेंट है उसको अच्छी तरह से वो रिसीव कर पाए।
उसके बाद यहाँ पे है हमने मेंशन किया है सीरियल नंबर फोर, ठीक है, लिखा है ना सीरियल नंबर फोर। ये नीचे इसका जो डिजिटल होता है इंटर डिजिटल gland होता है, तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट gland होता है। ये चीज लाइक सब्सटेंस को प्रोड्यूस करता है, इससे भी स्मेल लाइक रेंसिड बटर की तरह इसकी स्मेल आती है। यहाँ पे मेंशन किया है फाइव, ये है प्री प्यूटिल gland होता है, ये बिल्कुल इनसाइड the penile sheet होता है और ये जो gland होता है ये लुब्रिकेट करता है, इसका एंटी बैक्टीरियल फंक्शन होता है। कितना इंपॉर्टेंट है। ये जो छठा है सीरियल नंबर सिक्स जो यहाँ पे हमने लिखा है, इसे कहते हैं टार्सल gland. ये जो gland होता है ये एक्चुअली सेंट को प्रोड्यूस या सेंट को सिक्रेट नहीं करता है, बट ये प्रोड्यूस करता है fatty oil that clings to the tuft of long hairs and help capture urine when deer rub urinate on their legs. तो ये क्या करता है, ये हेल्प करता है create a hot bed of bacterial growth, जो प्रोड्यूस करता है rotting stench that may the that may be unique from deer to deer. तो ये प्रिवेंट करता है bacterial contamination of venations. Never touch tarsal glands with your bare hands और when you are skinning और प्रोसेसिंग ए डियर। ओके, याद रखना आपको। उसके बाद यहाँ पे है सातवां। सातवां gland क्या करता है, इसे हम कहते हैं मेटाटार्सल gland. क्या कहते हैं, मेटाटार्सल gland कहते हैं। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो यहाँ पे हमने मेंशन की थी, तो I hope आपको समझ आया होगा। उसके बाद है फूड स्टोरेज। आप कहोगे यार फूड स्टोरेज का क्या फंक्शन है, इस फूड का स्टोरेज किस तरह करते हैं skin के अंदर। देखिए एक लेयर होती है, थिक और फैटी लेयर होती है, ब्लबर्स जिसे हम कहते हैं ब्लबर्स। ये आपको वेल्स या सील के अंदर आपको देखने को मिलेगी। ये सर्व करता है as insulation, as reserve food, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। Animals also accumulate sub subcutaneous fat prior to hibernation के लिए और माइग्रेशन के लिए। जैसे यहाँ पे ये वेल है, ये इसका जो पार्ट है, यहाँ पे क्या है, ब्लबर्स हैं यहाँ पे, ठीक है। ये वेल है, इसके ब्लबर्स पड़े हुए हैं यहाँ पे। टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए अगर हम बात करें वार्म ब्लड एनिमल्स, उनके ऊपर फर होता है, फीदर्स या स्केल्स आपको देखने को मिलेंगे। ये क्या करते हैं, ये बॉडी हीट को कंजर्व करते हैं कोल्ड क्लाइमेट के अंदर। और जो स्वेट ग्लैंड होता है मैमल्स का, ये प्रोवाइड करता है cooling by evaporation in summer for elimination of heat. ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ओके। अब यहाँ आता है एक्सक्रीशन। अब आप कह रहे हैं कह रहे होंगे कि अब एक्सक्रीशन का किस तरह से इसका सिस्टम, यहाँ पे एक्सक्रीशन क्यों आ गया। एक्सेस ऑफ वाटर की बात करें, साल्ट की बात करें या फिर यूरिया हो, ये आल्सो एलिमिनेटेड इन स्वीट, इतना आपको पता है। और जो एडाइसिस होता है, एसिडिसिस होता है, इसमें कभी कभी शेडिंग होती है skin की, तो कुछ मेटाबॉलिक वेस्ट सम मेटाबॉलिक वेस्ट की। तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है एक्सक्रीशन के अंदर। सेंसेशन की बात करें, जैसे क्यूटेनियस नर्व होती है, ending and other sense organs are stimulate by touch, pain, change in pressure, moisture, extremes of heat and cold and chemicals etcetera. Sexual selection की बात करें, brilliantly colored skins, antlers of male deer, long tail, coverts of peacock lead to sexual dimorphism। तो ऐसी चीज़ें होती हैं जो अट्रैक्ट करती हैं। आ, अगर अच्छे खूबसूरत एंटलर हो गए तो वो आ, किस तरह से अट्रैक्ट कर पाएंगे अपने जो साथी को, या पीकॉक की कवर्ट होगी वो भी किस तरह से आ, करेगी, ठीक है ना। इसमें सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म के अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट है इसका, फीमेल्स फॉर्मेटिंग के लिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जैसे यहाँ पे हेयर है, ठीक है, हार्ट रिसेप्टर्स हैं यहाँ पे बने हुए, कुछ पेन रिसेप्टर यहाँ पे आपको ऊपर मिल जाएंगे, टच रिसेप्टर आपको नीचे मिल जाएंगे, कोल्ड रिसेप्टर और नीचे मिल जाएंगे, प्रेशर रिसेप्टर आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो पढ़नी पड़ती हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। कुछ मिसलेनियस हम देखते हैं, स्किन के बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। विटामिन डी जो है वो सिंथेसाइज होता है in mammalian skin from sebum of sebaceous gland in ultraviolet light. आपको डॉक्टर कहता है कि अगर आपको विटामिन डी चाहिए तो आप सूरज की रोशनी के अंदर आगे बैठिएगा, जितना ज़्यादा सूरज आपकी बॉडी के ऊपर जाएगा इतना आपको विटामिन डी ज़्यादा मिलेगा। जो ब्रूड पोचेस होते हैं skin of some fishes and amphibians, ये प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करते हैं अनहैचड एग्स को। अब ब्रूड पोचेस किसके बने होते हैं? ये भी स्किन के बने होते हैं और स्किन के अंडर ही रहते हैं, तो ये भी इंटीग्यूमेंट के अंदर आते हैं। अब आपके जो नेसल ग्लैंड है या फिर नेसल ग्लैंड या फिर टेट्रापोड होता है, ये nostril free of water and dirt. Amphibians की बात करें, carry on considerable respiration through their richly vascular skin होता है, उसकी वजह से एम्फीबियंस जो है वो अच्छी तरह से रिस्पायर कर पाते हैं। Skin show selective absorption of oil, ointments, iodine, beneficiaries, sunrays etcetera. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी थी, ठीक है। मेन चीज़ अब देखें कि जो स्ट्रक्चर होता है इंटीग्यूमेंट का स्ट्रक्चर कैसा होता है। स्किन जो होता है ऑल वर्टिब्रेट्स का वो मल्टीसेलुलर होता है और उसकी दो लेयरें होती हैं। कितनी होती हैं? दो लेयरें होती हैं। एक होता है पहला आउटर एपिडर्मिस जो कि एक्टोडर्म से बनता है। यहाँ पे आप देखोगे ये जो एरिया है, ये जो पूरा एरिया है, ये एरिया स्किन का जो है इसे एपिडर्मिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपिडर्मिस कहा जाता है। दूसरा जो होता है इंडोडर्मस, ये मेसोडर्म से ऊपर वाला जो है ये एक्टोडर्म से ओरिजिनेट होता है, एक्टोडर्म, और नीचे वाला जो है इसे हम कहते हैं मेसोडर्म।
ठीक है। इसमें आप देखोगे यहाँ से यहाँ तक ये जो पूरा एरिया है ये आ गया डर्मस, ठीक है ना। इसमें आप देखोगे किस तरह से नर्व्स जा रही हैं ऊपर, ठीक है, और ये कैपिलरीज किस तरह से हैं, स्वेट ग्लैंड कहाँ पे है ये आप देखोगे। आ, आ, उसके बाद मसल्स हैं आप देखोगे। आ, ये नीचे जो है सब क्यूटेनियस टिश्यूज़ हैं आपको नीचे देखने को मिलेंगे। तो ये था डर्मस। और हेयर आप देखोगे कहाँ से कहाँ से आए हैं, डर्मस से आए हैं हेयर नीचे से, ठीक है ना। तो अब आप आगे देखेंगे हम इंपॉर्टेंट चीज़ें किस तरह से कहाँ पे आता है। पहले हम बात करेंगे एपिडर्मिस की। एपिडर्मिस बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसे हम कहते हैं स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। इस पॉइंट को नोट कीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम ये एपिडर्मिस है। इसके दो रीजन होते हैं, एक होता है आउटर मोस्ट रीजन जो कि layer of dead squamous cells form a horny resistant covering और stratum corneum on the skin surface. यहाँ पे आप देखोगे ऊपर वाला, ये बिल्कुल जो ऊपर वाला पार्ट है यहाँ पे, ठीक है। थोड़ा मैं कलर चेंज करता हूँ और कलर चेंज करके हम देखते हैं इसका, ठीक है, किस तरह से ये देखते हैं थोड़ा। ये है ऊपर वाला स्ट्रेटम कॉर्नियम, इसे क्या कहते हैं, स्ट्रेटम कॉर्नियम। उससे जो नीचे आता है उसे हम कहते हैं स्ट्रेटम लूसिडम। ये क्या है, स्ट्रेटम लूसिडम है। उसके नीचे आता है स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम, उसके बाद नीचे आता है स्ट्रेटम स्पाइनोसम, उससे नीचे जो आता है वो आता है स्ट्रेटम बेसिल। ये जो हैं बड़े इंपॉर्टेंट हैं। ये जो पहली होती है स्ट्रेटम कॉर्नियम, ये डेड केराटिन लेयर की बनी होती है। दूसरे जो होता है स्ट्रेटम लूसिडम, इसके अंदर लैमिलर ग्रेनुल प्रेजेंट होते हैं। फिर आता है स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम, इसके अंदर डेस्मोसोम्स होते हैं प्रेजेंट, लिंगरहेन सेल्स भी होते हैं प्रेजेंट। ये होते हैं स्ट्रेटम स्पाइनोसम के अंदर। केराटिनोसाइट्स हैं आपको देखने को मिलेंगे स्ट्रेटम स्पाइनोसम के अंदर मिलेंगे, ठीक है। और मिलेनोसिस्ट जो मेलानोसाइट जो होते हैं ये स्ट्रेट। उसके बाद जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, its cells accumulate a horny protein, जिसे हम कहते हैं केराटिन। क्या बोलते हैं, केराटिन कहते हैं। Gradually die and eventually wear off in the form of scurf या फिर डैंड्रफ। ओके, इंपॉर्टेंट है ये भी। Since keratin is tough and insoluble in water, the keratinized stratum corneum provide protection against mechanical injuries, fungal, bacterial attack and loss of body moisture. तो पहला जो हमने बात की आउटर मोस्ट रीजन जो है, ये अक्सर तौर पर ये Many layers of dead squamous cells इसके अंदर होते हैं। मेन चीज़ जो है हॉर्नी प्रोटीन जिसे केराटिन कहते हैं, ये भी होता है। और जैसे आप देखते हैं जो डैंड्रफ पड़ जाता है, और डैंड्रफ में आप देखते हैं किस तरह से जो वो शेडिंग होती है, वेयर ऑफ होता है, तो wear off form of scurf या डैंड्रफ, तो वो भी कहाँ पे होता है, स्ट्रेटम कॉर्नियम ही होता है लेयर में, ठीक है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है जी, जैसे हमने दूसरा देखा था inner most basal region of epidermis, उसके अंदर आता है single layer of columnar cells. अभी हमने बात की the Malpighian layer of, या हम कहते हैं इसको स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम। ये सेपरेट करता है, it is separated by a basement membrane. Its cell actively divides and continually replace the worn out cells of the cornified layer. Epidermis is thin in aquatic vertebrates and rich with mucous glands. और it is thicker in land vertebrates and structures such as scales हो, feathers हो, hairs हो, nails हो, claws, horns, animal of teeth derived from the, ये सभी कहाँ से होते हैं, ये मैल्फीजियन लेयर से डिराइव होते हैं। यहाँ पे आप देखिएगा ऊपर वाली लेयर आप देखिएगा अच्छी तरह से, ये है कॉर्निफाइड लेयर, इसके अंदर आप केराटिन देखोगे, थिकनेड प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे आप आ, ये जो है ये वाला एरिया है, ट्रांजिशनल सेल होते हैं इसके अंदर, ग्रेनुलर लेयर जो है ये आपको देखने को मिलेगी पूरी यहाँ पे, और मिलेनोसोम्स हैं, केराटिन ग्रेन्यूल्स हैं यहाँ पे, और यहाँ पे नीचे है स्पाइनोस लेयर, यहाँ पे क्या है स्पाइन स्पाइनोस लेयर जो है ये आपको देखने को मिलेगी, और बेसल लेयर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। अब जो स्पाइनोस लेयर होगी या बेसल लेयर होगी, इसको हम कहते हैं ये मेल्फेजिन लेयर के अंदर आता है। और लास्ट पे जो आप देखोगे जो बेसल लेमिना है, इसके अंदर होते हैं मिलेनोसाइट्स। क्या होते हैं? मिलेनोसाइट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। डर्मस या फिर कोरियम, ये इनर लेयर होती है स्किन की और कंपोज होती है फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू, कंटेन करती है बहुत सारा ब्लड कैपिलरीज, लिम्फ वेसल्स। देखिएगा इसके अंदर क्या क्या होता है, ब्लड कैपिलरीज आपको डर्मस के अंदर मिलेंगे, और लिम्फ वेसल्स आपको डर्मस के अंदर मिलेंगे, muscles fibre, nerve fibres and sense organs and elastic fibres जो हैं वो bring the skin back to its normal shapes. Melanin pigments and pigment granules are also found in, ये सभी कहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, डर्मस के अंदर। Fat may be accumulate as reserve food in sebaceous cells, adipocytes in deeper parts of dermis and in the subcutaneous tissue. तो ये जो पॉइंट्स है नोट कीजिएगा, कौन कौन सी चीजें जो हैं आपको डर्मस के अंदर देखने को मिलेंगी।
और यहाँ पे एक बात देखिएगा अच्छी तरह से स्किन का, क्योंकि साथ में मैंने इसलिए डायग्राम रखी है ताकि आप, आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए। ये आपका एपिडर्मिस है, ये पोर है, यहाँ पे डर्मल पेपिला है, यहाँ पे नीचे जो है ये इसे हम कहते हैं डर्मस। डर्मस के अंदर आप देखिएगा कहाँ का क्या क्या चीज़ें हैं। एक्सोक्राइन स्वेट ग्लैंड हो या एरेक्टर पिल मसल हो, सेबेशियस ऑयल ग्लैंड हो, हेयर फॉलिकल्स हो, हेयर रूट हो, सभी आपको डर्मस के अंदर देखने को मिलेंगे। नीचे है हाइपोडर्मस जिसे हम कहते हैं सबकुटेनियस टिश्यू जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। एडिपोज टिश्यू भी आपको नीचे सबसे नीचे आपको देखने को मिलेंगे। क्यूटेनियस वेस्कुलर प्लेक्स भी आपको नीचे देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद जो नर्व स्ट्रक्चर होते हैं ये आप देख रहे हैं, ये जो है ये सेंसरी नर्व फाइबर है, या फिर ये जो है लैमिला कॉर्पसला है, हेयर फॉलिकल रिसेप्टर्स हैं, ये सभी आपको डर्मस के अंदर देखने को मिलेंगे। उसके बाद आता है derivatives क्या होते हैं इंटीग्यूमेंट के, derivatives ऑफ इंटीग्यूमेंट। अगर हम सेकंड लेयर की बात करें, ये they are dermal derivatives and epidermal derivatives. कितने होते हैं? जब आप derivatives को लिखोगे एग्जाम पॉइंट में तो आपको क्या लिखना है, जो derivatives होते हैं इंटीग्यूमेंट के ये डिपेंड होते हैं लेयर ऑफ स्किन, और इसमें एक आता है डर्मल derivatives, दूसरा आता है एपिडर्मल derivatives. जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है एपिडर्मल derivatives ए, दूसरा है डर्मल derivatives बी। सबसे पहले हम देखेंगे एपिडर्मल derivatives जो हैं वो उसके अंदर क्या क्या होता है। उसके अंदर पहला नंबर पे आपको होगा एपिडर्मल ग्लैंड्स, दूसरा होगा हार्ड हॉर्नी स्ट्रक्चर जैसे scales, scutes, beaks, horns, claws, nails, hoofs, feathers and hairs. इन पॉइंटों को आप नोट कीजिएगा, ये जो पॉइंट्स हैं ये एपिडर्मल derivatives के अंदर आते हैं। All the hard horny structures together form exoskeleton of an animal. क्या बनाते हैं ये? ये एक्सोस्केलेटन बनाते हैं एनिमल्स के अंदर, ठीक है। इस तरह से दूसरा है डर्मल derivatives. डर्मल derivatives के अंदर आता है बोनी और डर्मल स्केल्स प्लेट्स या स्काउट्स, फिनरेज एंड एंटलर जो है ये डर्मल के अंदर आते हैं। देखिएगा epidermal derivatives, epidermal glands, it is formed by the Malpighian layer of epidermis. ये पॉइंट नोट कीजिएगा, जो एपिडर्मल ग्लैंड होता है ये कहाँ से फॉर्म होता है, मेल्फी मेल मेल्फिजियंस जो लेयर होती है एपिडर्मिस की, वहां से ये फॉर्म होता है, ठीक है। और may be unicellular और multicellular, they are they are as follows. पहला होता है एपिडर्मल ग्लैंड्स के अंदर आता है mucus gland.
म्यूकस क्या करता है, ये सिक्रेट करता है म्यूसिन। म्यूसिन जो होता है ये स्लिमी या स्टिकी म्यूकस होता है। जब ये कॉन्टैक्ट करता है वाटर के साथ और स्किन को ये क्या करता है, हमेशा मॉइस्ट रखता है, स्लिमी और प्रोटेक्ट करता है स्किन को from against the harmful bacteria and fungi, abundant in amphibian skin, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आते हैं पॉइजन ग्लैंड। क्या आते हैं जी? Poison gland. Poison glands जो होते हैं ये मॉडिफाइड होते हैं multicellular cutaneous glands, larger but fewer than mucous glands. The parotid glands behind the head of toads are aggregation of poison glands. जिस तरह से आप यहाँ देखोगे स्नेक का, ये यहाँ पे डक्ट जा रहा है, यहाँ पे एसेसरी ग्लैंड है, यहाँ पे ये विनोम ग्लैंड है, ये ल्यूमन है। यहाँ से आप देखोगे ऊपर से आप जब आप टी एस देखोगे सब ओस्कुलोलाइट ऑर्गन ऑफ एस्ट्रोनिस्थिस, यहाँ पे आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा ये भी आप देख सकते हैं। और जो सिक्रेशन होती है पॉइजन ग्लैंड्स की, ये बिटर होती है, बिटर होती है, कड़वी होती है। और जब जो ही यहाँ पे सिक्रेशन होगी, जहाँ पे इसकी सिक्रेशन जाएगी वहाँ पे उनको एलर्जी होनी स्टार्ट हो जाएगी, इरिटेटिंग होगी and even dangerous to the predators, और प्रेडेटर की डेथ भी हो सकती है। सी आता है लुमिनिसेंस ग्लैंड्स, जिसे हम कहते हैं फोटोफोर्स। अगर हम देखेंगे जो टेलोस्ट फिशेज होते हैं इनके यहाँ फोटोफोर्स प्रेजेंट होते हैं, जो कि लाइट एमिट ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है जी फीमोरल ग्लैंड। क्या आता है? Femoral gland. Femoral glands होते हैं ये आपको लिजर्ड्स के अंदर देखने को मिलेंगे on the ventral side of both thighs. ये जो थाइज हैं यहाँ पे आपको ये दोनों थाइज के आपको क्या मिलेगा, आपको फीमोरल ग्लैंड्स देखने को मिलेंगे। The sticky secretion hardens in air to form temporary tiny spines that serve to hold the female at the time of copulation. तो कॉपुलेशन के टाइम ताकि फीमेल्स को होल्ड करने में काम आए, छोटे छोटे स्पाइंस जो हैं यहाँ पे निकलते हैं, ये फीमेल ग्लैंड्स होते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद आता है स्वेट ग्लैंड। ये आपको बहुत सारे मैमलियन स्किन्स के अंदर देखने को मिलेगा। ये सिलेंडर कोयलेड ट्यूब्स होते हैं जो कि आपको डर्मस के अंदर देखने को मिलेंगे with their long ducts opening on skin surface. ये बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। स्वेट ग्लैंड जो होते हैं ये स्कैली एंट एंट ईटर्स के अंदर ये एब्सेंट होते हैं और मैरीन मैमल्स के अंदर भी ये एब्सेंट आपको देखने को मिलेंगे। In some animals it is occur in the soles of feet, ऐसा भी होता है जैसे बिल्ली के सोल में देखोगे या रैबिट्स के लिप्स के अंदर देखो, देखने को मिलेंगे। Male giant kangaroo and hippopotamus secrete करते हैं red coloured sweat in eye lashes and long margins of eyelids are modified sweat glands. तो यहाँ पे आप देखिएगा एपिडर्मस, डर्मस, ठीक है, और यहाँ पे फैट है। क्या कुछ होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर था ये, हम कंटिन्यू करेंगे इसको हम आगे भी, ठीक है। देखिए अब है <clears throat> अब है सीबेशियस ग्लैंड। सीबेशियस ग्लैंड की अगर हम बात करें, ये क्या होते हैं, ये हमेशा आपको ब्रांचेड एल्वोलियर Glands देखेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे है ना ब्रांचेड, इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे ये, ठीक है। और इनकी ओपनिंग कहाँ से होती है, ओपनिंग कहाँ होती है, into the hair follicles of mammals, ठीक है। There oily secretions, जब ये ऑयली सिक्रेशन करते हैं जिसे हम कहते हैं सीबम, ग्रीस, ये स्किन को और हेयर को को सॉफ्ट रखती है, ग्रीसी रखती है, वाटर प्रूफ एंड ग्लिस्टरिंग, ये चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। कुछ मैमल मैमल्स के अंदर ये एब्सेंट होते हैं और which are practically devoid of hairs. Ceruminous glands, जो एक्सटर्नल एयर का air external ear canals are modified sebaceous glands, greasy secretions of this gland, इसे हम कहते हैं सिरुमिन। क्या कहते हैं? सिरुमिन। ये हेल्प करता है to protect the ear from dust particles and trap the insects, तो ये इसका इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है मियो, जैसे यहाँ पे ये है, ये है मेलिस, इनकस, ये तीन बोन्स हैं। ये तीन बोन्स के साथ में आपको यहाँ पे जो देखने को मिलेगी ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन जो है, ठीक है ना, यहाँ पे टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है, तो इसके अंदर आपको जो सेक्रेशन देखने को मिलेगा, ऑयली ग्रीसी सेक्रेशन मिलेगा, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इसे हम सिरुमिन कहते हैं, जो हेल्प करता है to protect the ear from dust particles और ट्रैप the insects. उसके बाद आता है मायोबी मायोबियन Glands. माइबोमियंस Glands जो होते हैं of eyelids are modified sebaceous gland, ये भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद है सेंट ग्लैंड। क्या है? सेंट Glands. ये जो होते हैं ये भी सीबेशियस Glands की मॉडिफिकेशन होती है। They are modified sebaceous glands of mammals and their odour secretion serve as repel foes and attract the opposite sex. तो सेंट का इस्तेमाल ऐसे ही होता है, अपने आपके जो पार्टनर होता है, पार्टनर को किस तरह से अट्रैक्ट करना है, जो अपोजिट सेक्स होगा उसको किस तरह से अट्रैक्ट करना है, तो ये होता है सेंट Glands के बारे में। Scent glands may occur in between toes on feet. Goat की बात करें या राइनो हो, हॉर्स हो, ये आपको टॉयज के ऊपर देखने को मिलेंगे। और navel on abdomen, musk deer के जो होता है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। मैमरी Glands क्या होते हैं, ये कैरेक्टरिस्टिक होते हैं मैमल्स की, आपको पता ही है। These are compound tubular glands that produce milk during lactation.
period for feedings the young ones. Usually they are present only in the females, but in monotremes, primates and some other it is present in male also. तो मैमल मैमरी Glands की हम जब बात करेंगे तो ऐसा है कि जो मैमल्स होते हैं, मैमल्स के फीमेल्स के आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे जो ड्यूरिंग लैक्टेशन वो मिल्क प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है। और हमने ऐसा भी देखा है जो मोनोट्रीम्स होते हैं या प्राइमेट्स होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं मेल्स जहाँ पे मैमरी Glands भी प्रेजेंट होते हैं। ये एक पिक्चर है, इस पिक्चर को देखिएगा। एपिडर्मिस का पार्ट यहाँ पे है, डर्मल का पार्ट यहाँ पे है, ठीक है। और जो ये नीचे डर्मस है, इस डर्मस के लेयर में क्या कुछ है, यहाँ आप एक बार वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। फिर आता है जी एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स क्या होते हैं। They are developed by the accumulation of proteins. ये बात याद रखना, जब एक्यूमुलेशन होती है प्रोटीन्स की, ये डेवलप होते हैं और इनको हम कहते हैं केराटिन। केराटिन इनके अंदर जो प्रोटीन होता है उसे हम कहते हैं केराटिन। स्ट्रेटम कॉर्नियम सेल्स जो होते हैं, जितने भी स्ट्रेटम कॉर्नियम सेल्स होते हैं वो कॉर्निफाइड होते हैं और बनाते हैं horny hard exoskeleton like scales, hairs, beaks, horns, claws, nails etcetera in different vertebrates. हम देखेंगे रेप्टाइल्स के अंदर। अगर हम रेप्टाइल्स के अंदर देखें, reptiles having continuous outer covering, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे रेप्टाइल की हमने कवरिंग यहाँ पे आपको दिखाई हुई है। Horny epidermal scales that prevent water loss through the skin surface, ये क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं water loss through the skin surface. Snake की बात करें, also the scales are overlapping enlarged on head, खासकर हेड के ऊपर देखेंगे, उनको हम कहते हैं shield. And on the ventral surface called scutes. Ventral side में होंगे स्क्यूट्स कहेंगे, सर के साइड में होंगे तो शील्ड कहेंगे। Which aid in locomotion, और ये लोकोमोशन के अंदर काम आते हैं। Crocodiles and turtles have scutes होते हैं इनके यहाँ। बर्ड्स की बात करें, small scales are present on the long legs, foot and beak के ऊपर। Mammal like scaly ant eater, जो एंट ईटर होती है, the large scales on body होते हैं। और अगर हम देखें armadillos, large body scales become fused into plates and beds. तो ये है इसके बारे में। उसके बाद आता है सेकंड डर्मल derivatives. क्या आता है जी, डर्मल derivatives आता है। तो डर्मल derivatives में आपको पढ़ना है dermal scales and scutes, decidual cornification, horn पढ़ना है, फीदर्स क्या होते हैं और हेयर्स क्या होते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है dermal scales and scutes. Bony structure developed within the dermis and are mesodermal in origin होते हैं ये। डर्मल स्केल्स इन फिशेस की हम बात करें, fishes scales form the exoskeleton, इतना आपको पता ही है।
पांच टाइप्स के स्केल जो हैं वो नोन हैं depending on their structure in fishes. पहले हम बात करें कॉस्माइड जो कि एक्सटेंड हो चुका है ये स्केल। दूसरा होता है प्लेकॉइड स्केल्स, और ये जो है प्लेकॉइड स्केल्स ये प्रेजेंट होते हैं इलाज्मो ब्रांच फिशेस के अंदर, जिसे आप कॉन्ड्रिचेथिस भी कहते हैं। ये जो है ये बोनी फिश नहीं होती हैं। दूसरा होता है गैनॉइड स्केल, ये आपको कॉन्ड्रिस्टिन एंड होलोस्टीन्स के अंदर देखने को मिलेगा। चौथे होते हैं साइक्लॉइड, पांचवें होते हैं टिनॉइड स्केल्स। तो जो ये है टिनॉइड स्केल्स, ये जो मॉडर्न टीलोस्ट फिशेज होती हैं वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। जैसे यहाँ पे हमने लिखा है टीलोस्ट में ये जो बोनी डर्मल स्केल्स हैं ये एपोडा के अंदर आपको, ऑस्टोडर्मा के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ऑस्टोडर्म्स मिलेंगे। ये हॉर्नी एपिडर्मल स्केल्स आपको देखने मिलेंगे स्नेक और लिजर्ड के ऊपर, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी है और नोट डाउन करनी है। जैसे यहाँ पे है ये ये आपको एक आइसोलेटेड स्केल देखने को मिलेगा। दूसरा जो है आपको ये जो है ये कॉस्माइड स्केल है। कॉस्माइड स्केल के ऊपर जो ऊपर वाली लेयर होती है उसको एपिडर्मिस कहते हैं, नीचे कॉस्मीन है, विट्रोडेंटिन लेयर है, उसके बाद वेस्कुलर लेयर है, लास्ट पे आपको इसो पेडिन लेयर आपको देखने को मिलेगी। ये जो सी पार्ट है, सी जो है ये एक गैनॉइड स्केल है। क्या होता है? गैनॉइड स्केल होता है, ऐसा होता है। और डी का जो यहाँ पे स्ट्रक्चर दिया गया है ये पेरिनोसो पेरिनोसॉइड स्केल है, और यहाँ लास्ट पे जो है ये लेपिडोस्टॉइड स्केल है, ठीक है ना। ये चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बड़े इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है जी dermal scales and scutes in tetrapods. Few lizards exhibit small dermal scales. Crocodiles, alligators have many oval body plates embedded in the dermis and turtle large bony plates are present. Amongst the mammals, bony plates osteotomes occurs in armadillo and in whale. तो ये दोनों के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। बाकी आप क्रोकोडाइल्स की बात करें, लिजर्ड्स की बात करें, आपको देखने को वहाँ पे मिल सकते हैं। डर्मल फिन रेज जो होते हैं ये supporting the fin of fishes और लॉन्ग फ्लेक्सिबल फिन रेज होते हैं जो कि डर्मस के अंदर ही आपको देखने को मिलेंगे। ये है एपिडर्मस, ये हैं हॉर्नी स्केल्स। इस पिक्चर को आप देखिएगा अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। अब आता है डिजिटल कॉर्निफिकेशन। ये मॉडिफिकेशन होती है स्ट्रेटम कॉर्नियम की at the tip of the digits and grow parallel to the skin. उसके बाद आता है क्लास। क्लास क्या होते हैं? ये made by a hard pointed narrow horny curven curved dorsal plates. ये आपको रेप्टाइल्स के अंदर, बर्ड्स के अंदर और कुछ मैमल्स के अंदर देखने को मिलेंगे। नेल्स की बात करें, ये जो होते हैं ये क्लास और क्लास जो है वो मॉडिफाइड होते हैं टू नेल्स में, जो कि प्राइमेट्स का करेक्टर है, मैमल्स के अंदर आते हैं। हूफ्स जिसे आप खुर बोलते हैं, जो ये अनगुलेट्स के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। ये हुफड जो मैमल्स होते हैं वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। ओके, तो ये वाला ऊपर वाला जो पार्ट होता है, मैंने पहले बताया, ये जो पार्ट है ऊपर वाला है ये स्ट्रेटम कॉर्नियम है। दूसरा जो पार्ट होता है ये स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम है। तीसरा जो पार्ट होता है वो स्पाइनो स्पाइनोसम है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं और यहाँ तक आपको समझ आ जाएगी। हॉर्न्स की बात करेंगे, हॉर्न्स क्या होते हैं, ये आपको हूफर्ड मैमल्स के अंदर देखने को मिलेंगे और ये ऑर्गन्स होते हैं किसके लिए, डिफेंस के लिए, ऑफेंस के लिए। और देखा गया है पांच टाइप्स के हॉर्न्स जो हैं वो रिकॉग्नाइज्ड हैं, but are all all are not true horn, सभी जो हैं वो ट्रू हॉर्न्स नहीं होते हैं और ये भी स्ट्रेटम कॉर्नियम्स का ही प्रोडक्ट है। पहले हम बात करेंगे ट्रू हॉर्न का। ट्रू हॉर्न जो होते हैं ये हॉलो हॉर्न्स होते हैं। ये जैसे गोट्स के बोथ सेक्सेस के अंदर देखने को मिलेंगे, कैटल्स के, शीप के, अदर्स आपको ये देखने को मिलेंगे। और ये हमेशा अनब्रांच्ड होते हैं, सिलिंड्रिकल होते हैं। दूसरा है प्रोंग हॉर्न्स। प्रोंग हॉर्न्स जो होते हैं ये एक से तीन ब्रांच होती हैं इनके अंदर, ठीक है। तो ये भी जो होते हैं ये ट्रू हॉर्न्स होते हैं। फिर होते हैं एंटलर्स। एंटलर्स जो हैं डियर, डियर फैमिली के अंदर ये आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छी तरह से ये जो हॉर्न है इनको हम कहते हैं ट्रू हॉर्न्स होते हैं। ये ये male and female cattle cow के ऊपर आपको देखने को मिलेंगे। ये कंप्लीट हॉर्न ऐसा होता है, ये सेंट्रल कैविटीज की होती है, लग रहा है आपको पूरा सिलेंड्रिकल, ये ट्रू हॉर्न है। ये स्किन है, ये ऊपर हॉर्नी एपिडर्मल कवरिंग है। आ, ये मेल जिराफे का, जिराफ जो होता है ना उसके यहाँ ऐसा होता है, ठीक है। ये हल्के हल्के बाल भी इनके ऊपर होते हैं। ये आता है प्रोंग हॉर्नेट एंटीलोप। ये जो है ये प्रोंग हॉर्न होता है, इस तरह से जो ब्रांच होते हैं, दो तीन ब्रांच होते हैं, ठीक है ना। उसके बाद ये कंप्लीट हॉर्न है, प्रोंग हॉर्न जो होता है ये कंप्लीट हॉर्न होता है, देखिएगा, ठीक है। तो इस तरह से जिराफ का हॉर्न है। तो आगे आप देखिएगा अच्छी तरह से समझ आ जाएगा आपको। देखिए यहाँ पे दिखाऊंगा मैं आपको जो जिराफ हॉर्न होता है ये it is stunted unbranched, ये देखो स्टंटेड है, अनब्रांचेड है and permanent antlers present in both sex of giraffe. Each consist of short bony dermal core covered with simple unmodified skin or a velvet which is never shed. ऐसा है जो इसके ऊपर होते हैं ना, ये वेलवेट होता है या आप स्किन अनमोडिफाइड स्किन कह सकते हैं, ये कभी शेड नहीं होता है। उसके बाद हेयर हॉर्न्स क्या होते हैं? हेयर हॉर्न्स जो होते हैं ये आप इनको फाइबर हॉर्न्स भी कह सकते हैं। ये राइनोसोर्स के जो दोनों सेक्स होते हैं वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। और these horns are completely made of thick and keratinized epidermal fibers fused together. These are permanent structure. If broken they again grow. ऐसा भी है अगर ये टूट जाते हैं तो दोबारा से ये बन सकते हैं।
फीदर्स के बारे में तो आप जानते ही होंगे, ठीक है। आई I hope आपको इतना तो पता ही होगा, ठीक है, फीदर्स के बारे में। फीदर्स जो होते हैं ये आपको बर्ड्स के हाँ देखने को मिलते हैं। ये ड्राई भी होते हैं और नॉन लिविंग होते हैं। क्वालिफाइड प्रोडक्ट होता है किसका, स्ट्रेटम कॉर्नियम का। लाइट वेट होता है, लेकिन ये वाटर प्रूफ होते हैं और ये शो करते हैं कलर, किस वजह से, due to the presence of pigments. इनके यहाँ पिगमेंट्स होते हैं। ये प्रोटेक्ट करते हैं बॉडी को, कंजर्व करते हैं हीट को। Broad surface of wings and tail for flight. Generally देखा गया है तीन टाइप्स के फीदर जो हैं वो रिकॉग्नाइज्ड होते हैं, contour feathers, down and filoplumes, ये होते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। हेयर्स की बात करें, हेयर्स के बारे में आप जानते ही हैं, ये कैरेक्टरिस्टिक है मे, मेल के अंदर कैरेक्टरिस्टिक है और ये कवर करते हैं एंटायर बॉडी को। फर्ड एनिमल्स होते हैं, may be reduced to patches, men के अंदर रिड्यूस होते हैं क्योंकि फीमेल्स के अंदर ज़्यादा होते हैं, मेल्स के अंदर कम होते हैं। ऐसा है नहीं, मेल के अंदर, मेल की तो बॉडी के ऊपर भी होते हैं, फीमेल्स के अक्सर बॉडी के ऊपर नहीं देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। वेल्स, तो collectively all the hairs of mammals are known as a pelage. क्या कहते हैं, पिलेज कहते हैं। It is periodically lost and by moulting and replace by new one. अब आप जानते ही हैं कि जो चीफ फंक्शन होता है हेयर्स का, same Tom serve for insulation of body and sensitive tactile organs vibration. Hairs have several modifications, bristles, quills, spines, scales, horns etcetera and variously are used in industries. ये जो टाइगर है देख सकते हैं, एक मैमल है, इसकी बॉडी के ऊपर कितने हेयर हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ऊपर वाला जो है एपिडर्मस पार्ट, नीचे वाला जो है डर्मस पार्ट। डर्मस पार्ट के अंदर आप देखेंगे सीबम है, सीबेशियस ग्लैंड यहाँ पे है, फोलिकल्स होते हैं, यहाँ पे हेयर इरेक्टर मसल्स होते हैं, ये बल्ब रिपिलिया होता है। तो यहाँ से नीचे से ऊपर की तरफ जब जाता है ये हेयर, ओके। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थे। I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा, ठीक है। आप जुड़ रहिए हमारे साथ। कोई भी आपको लेक्चर अगर पढ़ना हो तो आप हमें बताइएगा। हमारी ईमेल आईडी है Ishfaq Lone forty five at the rate of Gmail dot com, okay.